आधुनिक भारतीय कला में अमूर्त चित्र कला को एक नया आयाम देने वाले, एक नई परिभाषा, एक नई पहचान दिलाने वाले कलाकार हैं वासुदेव Gaitonde, वी एस Gaitonde. Gaitonde की पहचान अमूर्त चित्रकार के रूप में है और उनका प्रभाव हम देखते हैं कि बाद की पीढ़ी के अनेक कलाकारों पर है। 1924 में जन्मे गायतोंडे का यह जन्म शताब्दी वर्ष है और इस जन्म शताब्दी वर्ष में उनकी रचना को लेकर के, उनके रचनाक्रम को लेकर के कई सारे सवाल, कई सारे मंथन फिर से शुरू हुए हैं, जिनमें से एक मंथन यह भी है कि क्या वास्तव में Gaitonde पॉल क्ली से प्रभावित थे? वी एस Gaitonde पॉल क्ली से प्रभावित थे? हम बात कर रहे हैं वी एस Gaitonde, वह कलाकार जिसने भारतीय अमूर्त चित्रकला को एक नई परिभाषा दी, एक नई पहचान दी। लेकिन अपने शुरुआती दौर में उन्होंने जो कुछ भी रचा उसे देखते हुए उस समय यह सवाल खड़ा किया गया था कि उनके ऊपर पॉल क्ली का बहुत गहरा प्रभाव है। उनके चित्रों के संयोजन से लेकर के रंग प्रयोग तक पर लोगों ने कहा कि पॉल क्ली का प्रभाव है। हालांकि गायतोंडे ने कहा था एक बार कि यह कहने की बजाय कि मैं पॉल क्ली से प्रभावित था, यह कहा जाना चाहिए कि मैं उनके काम में अद्भुत रूपों, रंग संयोजनों, रेखा चित्रण की सुंदरता से आकर्षित था। इसके बावजूद उस दौर के गायतोंडे के अनेक चित्रों को देखें तो हम पाते हैं कि उन, उनमें और पॉल क्ली के कई चित्रों में बहुत सारी समानताएं हैं। संयोजन के स्तर पे, रंग प्रयोग के स्तर पर भी बहुत सारी समानताएं हैं और इसीलिए शायद कहा गया था कि वह पॉल क्ली से प्रभावित थे। पर बड़ा कलाकार वही होता है, महान कलाकार वो होता है जो दूसरों के प्रभाव से बहुत जल्दी खुद को बाहर निकाल लाता है और गायतोंडे ने यही किया। अपने शुरुआती चित्रों में वे आकारों पर ध्यान दे रहे थे, रंग संयोजन पर ध्यान दे रहे थे, उनमें मानवीय आकार थे, लेकिन 60 के उन दशक में उनका एक नया रूप हमारे सामने आया, एकदम पूर्णतः अमूर्तन के रूप में, पूर्ण अमूर्त चित्रकार के रूप में। आज हम जिस गायतोंडे को जानते हैं वो मूल रूप से 1960 के बाद के उनके चित्रों से ही हमारे सामने आता है। यह अलग बात है कि 1960 के दशक में जो अमूर्त चित्रों की उनकी यात्रा शुरू हुई, उसे शुरुआती दौर में लोगों ने नकार दिया था।
शुरुआती दौर में उनके अमूर्त चित्रों को चित्र मानने से भी इनकार कर दिया गया था। हालाँकि उस समय तक वे प्रसिद्ध हो चुके थे, फिर भी उन्हें एक समस्या का सामना करना ही पड़ा कि अपने नए चित्रों को कैसे वो लोगों को स्वीकार करवाएँ। 1960 से पहले के जो चित्रकार थे, जो अमूर्त चित्रकार थे, उनके अमूर्तन में भी आकार थे, चाहे वो भूदृश्यों के आकार हों या भवनों के आकार हों या ज्यामितीय आकार हों। लेकिन Gaitonde ने पहली बार ऐसे चित्र प्रस्तुत किए जिनमें उस तरह के कोई जाने पहचाने आकार नहीं थे, कोई जाने पहचाने चिन्ह नहीं थे। पूरी तरह खालिस अमूर्तन उनमें दिखाई देता है। इन चित्रों में 1960 के बाद के चित्रों में जैन दर्शन का बहुत गहरा प्रभाव हमें दिखाई देता है। जैन दर्शन जो बौद्ध दर्शन का एक रूप है, जो चाइना में जन्मा था, जहाँ चाइना में शुरू हुआ था, जो समष्टि की जगह व्यष्टि की बात करता है, जो सूक्ष्मता की बात करता है, जो आत्मदीप की बात करता है। आत्मदीप भव हालाँकि भारतीय संस्कृति का भी अभिन्न हिस्सा है। तो एक तरफ उनके चित्रों में ये जैन दर्शन का जो सूक्ष्मता का भाव था वो आता है, और दूसरी तरफ भारतीय सुलेख परंपरा उनके चित्रों में हमें दिखाई देती है। और इसी के साथ उनके चित्रों में हमें दिखाई देता है कि रंगों की हल्की हल्की परतों के साथ पीछे से कुछ झांकते हुए रंग, कुछ आकार, कुछ पारदर्शी रंगों की अलग छवियां जो मिलती हैं, वे भी कहीं ना कहीं प्रकाश की के उन कणों की ओर इशारा करती हैं जो सूक्ष्मता की ओर ले जाती हैं। 1960 के बाद के उनके चित्रों में मौन अधिक है। उसके पहले के चित्रों में हम देखते हैं कि वाचालता थी, बातचीत थी, उसमें आकार बोलते थे। लेकिन 1960 के बाद के चित्रों में हम देखते हैं कि वहाँ पे मौन अधिक है, वो कह कम रहे हैं। बहुत कुछ ऐसा जो अनकहा रह जाता है वो उनके चित्रों में हमें दिखाई देता है। मौन और शून्य ये दोनों लगभग एक जैसी स्थितियाँ होती हैं। मौन से पहले जितनी भी आवाज़ें होती हैं, जो कुछ भी बात होती है, जो बातचीत होती है, वो सारी बातचीत, वो सारी आवाज़ें, वो सारी ध्वनियाँ मौन में समाहित होती हैं। उसके बाद शेष कुछ नहीं रह जाता। शायद इसी तरफ Gaitonde इशारा कर रहे थे कि जीवन निस्सार है। जैन दर्शन भी कहता है कि सूक्ष्मता की ओर जाओ, यानी अपने अंदर प्रवेश करो और अंदर जो सूक्ष्मतम रूप है आत्मा का, उसको जानो, उसको प्रकाशित करो, उसको आलोकित करो। यही भारतीय दर्शन भी है। तो इस तरह हम देखते हैं कि 1960 के बाद Gaitonde धीरे धीरे भारतीय दर्शन, जैन दर्शन की तरफ, बौद्ध दर्शन की तरफ जाते हैं, वो मौन की तरफ जाते हैं, सूक्ष्मता की तरफ जाते हैं और आकारों को कम करते हुए वे एक ऐसी स्थिति में हमें ले जाते हैं जहाँ पर हम निर्मुक्त होकर के, बिल्कुल मुक्त होकर के एक अकेले, एक आत्म प्रकाश के रूप में दिखाई दे सकते हैं या खुद को समझ सकते हैं।